सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं एसएससी मैथमेटिक्स में Advance Mathematics की। आप जानते हैं कुछ सीजीएल वगैरह होती है जिसमें Advance Maths आती है। ये सीसेट के पेपर में भी Advance Maths आती है। इसमें Rakesh Yadav जी के द्वारा जो लिखी गई बुक है Advance Maths की, उसके सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, तो देखते हैं इसके अलजेब्रा टॉपिक का नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए अब बात करेंगे हम नाइन्थ क्वेश्चन की। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ रहा होगा, बड़े प्यार से उसको देखिएगा। हम पढ़ रहे हैं, लिखा है if 47.2506 is equal to four A plus seven B plus two C plus five upon D plus six E, then find the value of five A plus three B plus six C plus D plus three E. यदि सैंतालीस दशमलव दो पाँच जीरो छः is equal to four A plus seven B plus two C five upon D plus six E बराबर है, इन दोनों दोनों इक्वल हैं, तो कह रहा है कि five A plus three B plus six C plus D plus three E की वैल्यू क्या होगी। क्या बता रहा भाई, ये कह रहा है सैंतालीस दशमलव दो पाँच जीरो छः, सैंतालीस दशमलव दो पाँच जीरो छः की वैल्यू है four A plus seven B, four A है प्लस सेवन बी है plus two C five upon D plus two C है प्लस फाइव अपान डी है और प्लस सिक्स ई है। क्या मतलब है यहाँ पर? मतलब ये है कि इसको इन्होंने एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखा है। एक्सपेंडेड फॉर्म में आपने बहुत छोटे क्लास से पढ़ा है कि जैसे 120 है या 125 है तो ये आपका इकाई का अंक है, ये दहाई का है, ये सैकड़े का है, ये यूनिट का है, ये टेंस का है, ये हंड्रेड्स का है। तो जब इसका एक्सपेंडेड फॉर्म लिखते थे विस्तार पूर्वक, तो आप एक को मल्टीप्लाई करते थे 100 से, प्लस दो को मल्टीप्लाई करते थे 10 से, प्लस पाँच को एक से करते थे, अब केवल 5 लिख देते थे, याद है ना। इसी प्रकार से अगर 125.234 है तो एक को मल्टीप्लाई करेंगे 100 से, क्योंकि ये सैकड़े का स्थान है, दो का मल्टीप्लाई करेंगे 10 से, 5 ऐसे रहेगा। अब ये आपका टेंथ प्लेस है, दसवां नहीं, टेंथ प्लेस, दसवां पार्ट, तो इसको दो बटे दस लिखेंगे, इसको तीन बटे सौ लिखेंगे, इसको चार बटे एक हजार लिखेंगे। अगर आपको याद हो, बचपन की कुछ यादें आपके दिमाग में फ्लैश हो रही हो, तो ये आपने पढ़ा है वहाँ, ठीक है।
तो अब हम इसको यही करने वाले हैं, क्योंकि एक्सपेंडेड फॉर्म ये दिया है और कुछ नहीं है। फोर अलग है, सेवन अलग है, टू अलग है, फाइव अलग है, सिक्स अलग है। तो अगर ध्यान से देखें तो इसको क्या लिखेंगे, फोर इंटू टेन, ये चूंकि टेंथ प्लेस है, plus seven into one plus two अपान में टेन लिखेंगे, प्लस फाइव के अपान में हंड्रेड लिखेंगे। जीरो के अपान में कुछ करना नहीं है, लिखना हो तो जीरो के अपान में लिख दो, जीरो के अपान में एक हज़ार लिखेंगे, प्लस सिक्स के अपान में एक दो तीन चार लिखेंगे, एक दो, समझ में आई बात। और ये किसके इक्वल है, four A plus seven B plus two C plus five upon D plus six E, ये दिया हुआ है, ठीक है। अब जरा दोनों तरफ कंपेयर करने की कोशिश करिए। देखो फोर के साथ क्या आ रहा है ए, और फोर के साथ क्या आ रहा है टेन, यानी ए की वैल्यू यहां पर टेन है, है ना। सेवन के साथ क्या आ रहा है बी, सेवन के साथ क्या आ रहा है वन, तो बी की वैल्यू यहां पर वन है। टू के साथ क्या आ रहा है सी, टू के साथ क्या आ रहा है वन अपान टेन, तो सी की वैल्यू वन अपान टेन है, ठीक। फाइव के साथ आ रहा है अपान में डी, फाइव के साथ आ रहा है अपान में हंड्रेड, तो डी की वैल्यू डायरेक्ट हंड्रेड होगी ना, क्योंकि यहां भी डी अपान में है और यहां भी अपान में ही है, ठीक। सिक्स के साथ क्या आ रहा है ई, और यहां आ रहा है वन अपान करके, तो ई की वैल्यू आएगी वन अपान एक दो तीन चार। पकड़ में बात आई, ए बी सी डी की वैल्यू आ गई। अब आपसे कह रहा है कि भैया आप निकालो फाइव ए, ये कह रहा है five A plus five A plus three B plus six C, three B plus six C plus D plus three E, इतना निकालना है। तो देखो फाइव ए का मल्टीप्लाई करेंगे टेन हो जाएगा, प्लस थ्री बी का मल्टीप्लाई करेंगे वन हो जाएगा, सिक्स सी को करेंगे वन अपान टेन हो जाएगा, प्लस डी को करेंगे तो सौ हो जाएगा, प्लस थ्री ई को करेंगे तो अपान में एक दो तीन चार आएगा। पकड़ में बात आ गई होगी। तो देखो ये तो पचास हो गया, ये तीन हो गया, ये दशमलव एक अंक बाद आ गया जीरो पॉइंट सिक्स, ये हंड्रेड, ये क्या मैं कर रहा हूँ, डी की वैल्यू ही हंड्रेड है ना, तो ये आपका हंड्रेड आ गया और प्लस यहाँ पर एक दो तीन चार, ठीक। अब आपको ऐड करना तो आना चाहिए। ये दशमलव के पहले है सौ, पचास और तीन, तो एक सौ तिरपन तो ये आ गया, फिर दशमलव लगा देंगे। दशमलव के पहला स्थान छः है, दूसरा स्थान है नहीं, यहाँ जीरो है, तीसरा स्थान जीरो है, चौथा स्थान थ्री है, तो one fifty three point six zero zero three यहाँ पर आएगा। ना आता हो दशमलव लिख करके ऐड करना आपको आता है, ना आता हो तो फिर आप जानो। अब हम कहें कमेंट में लिखना, फिर मैं समझाऊंगा। अब एसएससी का एग्जाम देने वाले को इतना आना चाहिए। तो ये नाइन्थ क्वेश्चन है और इसका जो पार्ट सही है दैट सी पार्ट इज सही, ठीक है। तो दिस इज नाइन्थ क्वेश्चन। ये तरीका इजी है, थोड़ा दिमाग लाना पड़ेगा कि किस फॉर्म में वो लिखा हुआ है, ठीक है।
अब देखिए इसका टेंथ क्वेश्चन हम जब तक पढ़ते हैं तब तक आप देखिए आपकी स्क्रीन पे आ रहा होगा। इसमें लिखा है three x cube plus seven is equal to two fifty, तो एक्स का मान ज्ञात करना है। If three x cube plus seven is equal to two fifty then find the value of x. देखो ये सिंपल मैथमेटिक्स के अलजेब्रा का सिंप्लीफिकेशन है। जैसे आप जानते हैं प्लस का उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, माइनस उधर जाके प्लस हो जाएगा, इधर का मल्टीप्लाई उधर डिवाइड हो जाएगा, इधर स्क्वायर उधर स्क्वायर रूट हो जाएगा, इधर क्यूब उधर क्यूब रूट हो जाएगा, यही इसमें है। क्या दिया है, three x cube, three x cube plus seven is equal to two fifty. ठीक है, अब आपको चूंकि एक्स क्यूब निकालना है तो एक्स क्यूब तो थ्री के साथ रहेगा और सेवन उधर जाएगा तो टू फिफ्टी माइनस सेवन, तो three x cube is equal to two forty three हो जाएगा। जब एक्स क्यूब निकालेंगे तो थ्री मल्टीप्लाई में है, उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा, तो एक्स क्यूब का मान आएगा इक्यासी। और आप जानते हैं एक्स क्यूब बराबर इक्यासी तो ये तीन क्यूब हो जाएगा। क्या बोल रहा हूं, इक्यासी आएगा ना? नहीं, ये नहीं पूछ रहा आपसे, सॉरी सॉरी सॉरी, आपसे पूछ रहा है एक्स इज, हाँ एक गड़बड़ यहाँ पर है क्या, ठीक तो है, अब गड़बड़ आ गया। एक्स क्यूब बराबर इक्यासी, अब आपको एक्स का मान निकालना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे? अगर बेस में थ्री है तो ऊपर भी थ्री आपको लाना पड़ेगा, आपको थ्री की पावर में इसको लिखना पड़ेगा। ठीक है, अगर थ्री की पावर में इसको लिखें तो इसको कैसे लिखेंगे? देखिए एक्चुअली में हमको लगता है क्वेश्चन लिखा ही गलत तरीके से है। ये क्वेश्चन देखते हैं, एक्स क्यूब बराबर तीन त्रिक नौ तो सत्ताईस तो इक्यासी, तीन की पावर तीन त्रिक नौ सौ सत्ताईस तो इक्यासी, तीन की पावर चार लिखा हुआ है। ये क्वेश्चन गलत लिखा हुआ है। एक्चुअली ये क्वेश्चन ये ऐसा नहीं होना चाहिए था, ये गलत लिखा है, इससे निकलेगा नहीं। ठीक है, ये क्वेश्चन ऐसा नहीं होना चाहिए। हम इस पार्ट को डिलीट नहीं कर रहे हैं अपने वीडियो से कि मैं सही लिख दूं, मैं बता रहा हूं कि क्वेश्चन ये लिखा है, ये नहीं होना चाहिए। ये लिखा होना चाहिए three to power x plus three, ये ऐसे लिखा होना चाहिए। ये जो आपका थ्री की पावर थ्री एक्स क्यूब लिखा हुआ है, ये ऐसा नहीं है, three to power x plus three plus seven ऐसा ही है, क्योंकि आंसर टैली तभी हो रहा है। इनका जो आंसर आ रहा है वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, अदरवाइज इनका आंसर जो इन्होंने दिया है वो सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। Three to power x plus three plus seven is equal to two fifty ये दिया हुआ है, है ना। तो सेवन को उधर ले जाओ तो थ्री की power x plus three is equal to two fifty, इसको माइनस करोगे तो टू फोर्टी थ्री आएगा। और टू फोर्टी थ्री को जब आप फैक्टर करोगे तो तीन त्रिक नौ तुक सत्तासी तुक इक्यासी त्रुक दो सौ तैंतालीस, यानी ये तीन की पावर पाँच लिखा हुआ है। ठीक, अब दोनों तरफ पावर सेम, बेस सेम है, तो x प्लस थ्री की वैल्यू आएगी फाइव, x का माना जाएगा टू, तो two is the correct answer, ठीक है। और इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। अब अगर इस टू को आप उठा करके इनकी कंडीशन में लिख दीजिए, जैसे इनका क्वेश्चन क्या था, इन्होंने दिया है three x cube plus seven, जैसा लिखा हुआ है three x cube plus seven. अगर आप दो रखते हैं तो दो दूनी चार दूनी आठ त्रिक चौबीस प्लस सात, ये दो सौ पचास के इक्वल नहीं आने वाला है। इसका मतलब जो, जो प्रिंटेड है वो, वो ना होकर के ये होना चाहिए, ठीक है। तो this is question number ten. Next in the next video. नमस्कार।